हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूं आपको दूध से mawa निकालने का तरीका। दूध से भी हम फटाफट mawa निकाल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी जिससे आप घर पे दूध से बहुत ही इजीली mawa निकाल सकते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध ले लिया है और ये फुल क्रीम दूध लिया है मैंने यहाँ पर। तो चलिए mawa बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लें। कढ़ाई आप हमेशा मोटे पैंदे वाली, नॉन स्टिक और चौड़ी कढ़ाई काम में लें, तो इससे mawa है वो और भी जल्दी बनेगा। अब इस कढ़ाई के अंदर ये दूध डाल देंगे। तो सारा दूध मैंने इस कढ़ाई में डाल दिया है और अब हम गैस का फ्लेम फुल कर देंगे और इसे एक उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ चुका है। जब भी दूध में एक उबाल आता है तो ये बहुत जल्दी उफनने लगता है। तो एक बार हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और आप देख रहे होंगे मैंने इसके ऊपर एक लकड़ी की स्पैचुला रख दी है। तो ये लकड़ी की स्पैचुला अब इस दूध को ऊपर नहीं आने देगी, यानी उफनने नहीं देगी। और इस चीज़ का हम फ़ायदा उठाते हुए गैस का फ्लेम फुल कर देंगे और दूध को लगातार उबलने देंगे, क्योंकि जब हम mawa निकालते हैं तो दूध के उफनने का चांस होता है, इसलिए हम उसे लो पर रखकर पकाते हैं। लेकिन हम यहाँ पर गैस का फ्लेम फुल रखेंगे और इसे लगातार इस तरह उबलने देंगे। तो अभी ये चिपकेगा नहीं, तो इसे बहुत ज़्यादा हमें चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए दूध है वो थोड़ा कम हो गया है और आप देख रहे होंगे दूध उबल रहा है लेकिन उफन रहा नहीं है। और जैसे ही हमने ये लकड़ी की स्पैचुला इस पर से हटाई, दूध धीरे धीरे ऊपर आने लग गया। तो इस चक्कर में हमें गैस का फ्लेम लो कर देना पड़ता है और mawa है वो बहुत धीरे बनता है। तो ये देखिए चारों तरफ कॉर्नर्स में दूध चिपक गया है, इसलिए हम इसे एक दो बार बीच बीच में निकाल लेंगे जिससे कि mawa बहुत ही अच्छा और दानेदार बने। तो आप देख रहे होंगे दूध उबल रहा है, ऊपर आने लग गया है। तो अब इसे हम मिक्स कर देते हैं। तो साइड का जो दूध चिपका हुआ है उसे भी उतार दें ताकि ये जल के और आपके मावे का टेस्ट ख़राब ना करे। अब दोबारा हम ये लकड़ी की स्पैचुला इस पर रख देंगे और इसे फुल फ्लेम पर लगातार पकाएंगे। दूध काफ़ी क्वांटिटी में कम हो गया है, ये लगभग आधे से भी कम हो गया है। अब इस स्टेज पर आकर हम इसे लगातार चलाएंगे क्योंकि अब ये बहुत गाढ़ा हो गया है तो नीचे पैंदे में चिपकने लगता है। तो इस चम्मच से जो पैंदे में कढ़ाई में चिपका हुआ दूध है वो आसानी से उतरता नहीं है क्योंकि ये थोड़ा सा ही टिकता है। तो हम वो स्पैचुला काम में लेंगे जो नीचे से थोड़ी चौड़ी हो। तो मैं ये दूसरे स्पैचुला काम में लूँगी इसे स्क्रैप करने के लिए और दूध को नीचे से लगातार चलाते रहेंगे पैंदे में से ताकि ये चिपके नहीं। इससे mawa बहुत ही वाइट वाइट बनता है जो देखने में भी अच्छा लगता है और न जलने की वजह से इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए mawa बहुत ही अच्छे से पक गया है, बहुत ही गाढ़ा हो गया है। अब इसे स्क्रैप करते हुए नीचे से लगातार चलाते रहेंगे।
तो दूध के गाढ़ा होने के बाद इसमें एक दो मिनट ही लगते हैं। इसे स्क्रैप कर कर इस तरह हम लगातार चलाएंगे तो ये बहुत जल्दी जल्दी नीचे से जलता जाएगा और हम इसे उठाते रहेंगे और दूसरी साइड पलटते रहेंगे। तो ये बहुत ही फटाफट तैयार हो जाता है। ये देखिए mawa बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। mawa जैसे जैसे ठंडा होगा ये और भी हार्ड हो जाएगा। तो मिल्क पाउडर से जो हम इंस्टेंटली mawa बनाते हैं या मार्केट से जो mawa ख़रीद के लाते हैं उससे कहीं अधिक टेस्टी बनता है ये mawa. बहुत ही दानेदार सा होता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। यदि आप इसे ऐसे भी खाते हैं तो ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो आप भी बिना टाइम वेस्ट किए ये तरीका अपनाकर घर पे ही दूध से बढ़िया mawa तैयार करें। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये mawa निकालने का तरीका बहुत पसंद आया होगा। यदि ये तरीका आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अपना सुझाव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।